हेलो दोस्तों, खमागणी आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए momos chutney recipe जो घर पर बनाने का झटपट बन जाती है। तो मैं ले रही हूँ कढ़ाई। कढ़ाई में मैंने पानी को अच्छे से गर्म कर लिया है। उसके बाद मैं डाल रही हूँ उसमें साबुत लाल मिर्ची, जिनके मैंने डंठल हटा दिए हैं। इनको अच्छे से पानी में डिप कर देंगे ताकि अच्छे से उबाल, उबल जाए, ये सॉफ्ट हो जाए। उसके बाद मैं ले रही हूँ चार से पाँच टमाटर, जिनको मैंने हाफ़ कट कट के डाल दिया है। तो इनको भी अच्छे से बॉईल करने के बाद इनको हल्का सा ठंडा कर लेंगे और इन टमाटर को छील के फिर इसके एक स्मूथ सा पेस्ट बनाएँगे। ग्राइंड कर लेना है इसको अच्छे से। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है। तो आप देख सकते हैं मैंने इसका स्मूथ सा बैटर तैयार कर लिया है। मैं ले रही हूँ एक कढ़ाई। कढ़ाई में डाला है मैंने तेल। तेल को अच्छे से गर्म होने के बाद में मैं डाल रही हूँ इसमें लहसुन की कलियाँ, जिनको मैंने लहसुन को अच्छे से बारीक चॉप कर लिया है। और फिर स्मूथ सा पेस्ट बनाया था टमाटर और मिर्ची का, वो डाल दिया है। उसको थोड़ा सा पकाने के बाद मैं डाल रही हूँ इसमें नमक और झटपट बन के तैयार है हमारी momos chutney. तो प्लीज़ घर पे बनाइए, बहुत टेस्टी लगती है। And thank you so much.